वेलकम बैक गाइस इन इस वीडियो इस वीडियो में हम आपको यह जो विंडोज का दो अप्सन आता चूछ करने का विंडोज फर्स्ट सेकंड करके दो ड्राइब में उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे बिल्कुल इजी वे में आपको बताएंगे आप बिल्कुल अब जो प्रॉब्लम देखे हो उसको सॉल्व करने के लिए हम आगे बढ़ते हैं जब अपना सिस्टम और करते हैं तो हमको यह चूछ करने का उप्सन आता है फिर उसके बाद हम पासवड डाल के और इंटर कर जाते हैं तो यह प्रॉब्लम कैसे दाल करते हैं यहां पर हम विंडोस और और बिटन को दुन को दोएंगे भर én क्मान चलाएंगे यहां पर लिखेंगे यह मश्मस जैसा कquis स्कीन पर देख भी पारे हो विंडोस प्लस टबाके हम यह मश्मस न guarई मिंखेंगे यह लिख के हम Microsoft के configuration फाइल में जाएंगे न वहां से हम कुछ फाइल को delete करेंगे जो हम Windows delete करेंगे वो actually boot option में जाके हम D वाले को हटा देंगे क्योंकि हमको C वाला load कराना है C वाला मेरा SSD का है तो मैं SSD वाले load कराऊंगा D को मैंने delete नहीं किया था जब मैं अपना Windows install कर रहा था मैं सोचा next time कर दूँगा तो मैं आपको बस actually यही बताना चाहता था कि आप कुछ इस तरह delete कर सकते हो बाकी हो इसमें कुछ नहीं किया जा सकता बस यह आप जब delete कर दोगे फाइल जब restart कर आओंगे अपने system को तो यह problem हट जाएगा आपका बिल्कुल आप देख पारें जैसा कि मैंने आपको करके दिखाया है तो गाइस ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और दोस्तों के साथ सेरी किजिए क्योंकि ऐसे वीडियो में बनाता रहता हूं system related और कुछ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आप ऐसे वीडियो और देख पाएं थांको सो मुझ गाइस